कि दोस्तों आज की वीडियो में हम टोटली बात करेंगे कि आपका सीम कार्ट क्यों बंद हो जाता है आप देख सकते मेरे पास बहुत सारा सीम है ताकि आपको विश्वास हो सके कि मैं इसके बारे में अच्छी तरीके से जानता हूं दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बात करने वाले कि आखित आपका SIM card Gio, BSNL, idea, vodafone, या artl, किसी भी company का SIM हो, तो क्यों बंद हो जाता है, कौन बंद करता है, क्या आपका SIM जो है, आपका service center बंद करते हैं, आपके company वाले आपका SIM बंद करते हैं, आपके मैंन में doubt रहता है कि मेरा SIM आखिर क्यों बंद हो गया, मतलब आप सोचते हैं कि मैंने इसमें कोई भी छेड़ नहीं किया, आपको पता भी ने चला, आपका SIM जो है, नेट वर चोड़ देता है, और आपका SIM बंद हो जाता है, लेकिन मैं आपको बताऊंगा कि आपका SIM बंद होने का main card क्या होता है, और कैसे बंद होता है, दोस्तों मैं आपको suppose that बताता हूं कि यह आप देख सकते हैं क्या है, एक memory card है, memory card को आप आसानी से पहचान रहे हैं, यह memory card नया रहता है, बिल्कुल fresh रहता है, लेकिन यह भी memory card किस प्रकार से छोड़ देता है, आपको पता है, यह memory card जो एक craft हो जाता है, अब मैं बात करने वाल हूं सीम card के बारे में, यह भी एक cheap है, सीम card भी एक cheap है, आप जानते हैं, आप भी समझदार हैं, दोस्तों चनल को subscribe जरूर करना वीडियो देखने के बाद, दोस्तों एक cheap है, यह भी SIM card है, जोस्तों एक क्रास होने का main card होता है, यह आपका SIM जो है चलते-चलते automatically पूरी तरह से बंद हो जाता है, लेकिन आपका SIM जो है, आपके company द्वारा बंद नहीं किया जाता है, आपका SIM company में पूरी तरह से open होता है, सिम आपका वही सिम बंद होता है जब सिम आपका बहुत दिनों से रिचार्ज नहीं होता है जैसे तीन महीने छे महीने और मतलब छे महीने से ऊपर का जो सिम रिचार्ज नहीं होता है या आप तो मैक्स में माला जाता है 90 दिन तक कोई सिम पर रिचार्ज नहीं होता है तो सिम आपका open रहता है जब आप customer care से बात करते हैं तो बताता है कि नहीं आपका SIM पूरी तरह से यहां से open है दोस्तों इसके लिए वो सलाह देता है क्या सलाह होता है उस SIM को बंद SIM को चालू करनेगा मैं आपको बताता हूं आपका SIM पूरी तरह से एक्टिवेट हो जाएगा ठीक है अब बात आती है जियो सिम के बारे में जियो सिम किस प्रकार से एक्टिवेट होगा यह जियो सिम आपका बंद हो जाता है उसके लिए आपका कोई दूपंदार open नहीं कर रहा है इस टाइम जियो का SIM open करने का एक तरी लगता है उसी प्रकार आइडिया वोड़ा फोन इसका बंद हो गया थे उसी आड़ी पर आप जाकर उसे चेंज करवा देते हैं और आपका जो है चौबिस घंटे के अंदर जो है आपका उसी नमर का SIM एक्टिवेट हो जाता है यदि उसमें आपका रिचार्ज रहता है तो आपको जो है रिचार्ज भी मिल जाता है दोस्तों की बात करते हैं तो इसी तरह भी हो जाता है दोस्तों ऐसा ट्रीक आपको कोई नहीं बताया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब करते जैसा जनकारी आपको मिलता रहता है वह भी 100 परसंट जनकारी और लाइक जूरूर अब कमेंड में कोई भी दिकत होगा तो कमेंड करिएगा रिपलाई आपका तुरंत मिलता है तो मिलते अगले वीडियो एक साथ तब तेक लिए जैहन बार